सारी दुनिया है लॉकडाउन में, कोरोना है सबका रोना। डरने वाली बात नहीं है, सावधानी हमको रखनी है। एक मीटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको।
हेलो बच्चों, मेरा नाम तपस्या साहनी है और मैं राजकीय हाई स्कूल बेती लखनऊ में सामाजिक विज्ञान की अध्यापिका हूँ। बच्चों, आज मैं आपको कक्षा नौ के सामाजिक विज्ञान के लोकतांत्रिक राजनीति के पहले पाठ, जिसका नाम है लोकतंत्र क्या, लोकतंत्र क्यों, के बारे में पढ़ाऊँगी। तो आज हम जिन जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, आइए पहले हम वो जान लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि लोकतंत्र क्या है, फिर हम जानेंगे लोकतंत्र की क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं, फिर हम जानेंगे कि लोकतंत्र ही लोग क्यों पसंद करते हैं और फिर हम लोकतंत्र के बृहत्तर अर्थ को भी आज जानेंगे। बच्चों, पिछली कक्षाओं में आप पढ़ चुके हैं कि लोकतंत्र शासन प्रणाली एक ऐसी शासन प्रणाली होती है जिसमें जनता का शासन होता है। बस इसी शासन प्रणाली के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे और हम ये भी जानेंगे कि ये शासन प्रणाली अन्य शासन प्रणालियों से बेहतर क्यों है। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि लोकतंत्र है क्या। लोकतंत्र की अगर हम सरल परिभाषा को देखें तो लोकतंत्र शासन का ऐसा रूप है जिसमें शासकों का चुनाव लोगों द्वारा होता है, जिसमें लोग जो हैं वो अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं और यही प्रतिनिधि आगे चलकर सरकार बनाते हैं। इस परिभाषा से हमें लोकतांत्रिक और गैर लोकतांत्रिक सरकारों के बीच अंतर जो है वो स्पष्ट हो जाता है। हमें ये पता चल जाता है कि जब शासकों का चुनाव जनता करती है तो वो जो सरकार चुनाव चुनाव होकर आती है, जीतती है सरकार, वो लोकतांत्रिक सरकार कहलाती है और जहाँ पर शासकों का चुनाव जनता नहीं करती है वो गैर लोकतांत्रिक सरकार कहलाती है। जैसे उदाहरण के लिए हम देखें तो म्यांमार का जो सैनिक शासन है ये गैर लोकतांत्रिक सरकार है यहाँ पे। ऐसा इसलिए क्योंकि जो म्यांमार की शासन व्यवस्था है वो वहाँ के सेना के अधिकारी देखते हैं, जो कि जनता द्वारा चुने गए लोग नहीं होते हैं। दूसरा उदाहरण अगर हम सऊदी अरब का देखें तो सऊदी अरब में क्या है, वहाँ पर शाह का शासन है, यानी वहाँ पर राजतंत्र है। वहाँ पर राजा को भी जनता ने नहीं चुना होता है। वो इस इस वजह से सऊदी अरब का राजा होता है क्योंकि उसने राज परिवार में जन्म लिया होता है।
तो इस परिभाषा से हमें ये समझ में आ जाता है कि लोकतंत्र ऐसी शासन प्रणाली है जहाँ पर शासकों का चुनाव जनता द्वारा होता है। यह परिभाषा लेकिन अपने आप में पूर्ण या पर्याप्त नहीं है। खाली इसी आधार पर कोई देश अपने आप को लोकतांत्रिक देश नहीं कह सकता। कई बार हमें असली लोकतंत्र में और दिखावटी लोकतंत्र में अंतर जानना होता है। इसके लिए हमें लोकतंत्र की बाकी विशेषताओं के बारे में जानना होगा। तो आइए हम लोकतंत्र की विशेषताओं के बारे में जानते हैं। लोकतंत्र की पहली विशेषता ये होती है कि लोकतंत्र में जो जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि होते हैं, उन्हीं के हाथ में ये ताकत होनी चाहिए, ये अधिकार होना चाहिए कि वो देश से संबंधित प्रमुख फैसले ले सकते हों। अगर ऐसा नहीं है तो वो सरकार जो है वो लोकतांत्रिक नहीं कहला सकती। उदाहरण के लिए अगर हम पाकिस्तान का उदाहरण लें तो 1999 में पाकिस्तान की जो सेना थी, उसके जो जनरल थे, उनका नाम था परवेज़ मुशर्रफ। परवेज़ मुशर्रफ ने क्या किया कि सेना को अपने कंट्रोल में किया और सेना के दम पर उन्होंने वहाँ पर जो लोकतांत्रिक सरकार चुनी गई सरकार जो पाकिस्तान की थी, उसको उन्होंने उखाड़ फेंका और ख़ुद को देश का मुख्यकारी घोषित कर लिया। कुछ समय बाद उन्होंने अपने आप को राष्ट्रपति घोषित कर लिया देश का। फिर उन्होंने देश में एक जनमत संग्रह कराया, यानी वोटिंग कराई और उस वोटिंग के थ्रू उन्होंने क्या किया, अपने कार्यकाल को पाँच वर्ष के लिए बढ़ा दिया। पाकिस्तान के जो मीडिया संगठन के लोग थे, जो मानव अधिकार संगठन के लोग थे, जो लोकतंत्र को पसंद करने वाले लोग थे, उन्होंने उनकी इस जनमत संग्रह का विद्रोह किया, विरोध किया। उन्होंने कहा कि ये जो इन्होंने जनमत संग्रह कराया है ये सिर्फ धोखाधड़ी है, ये सिर्फ छलावा है। फिर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने 2002 में लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत संविधान में बदलाव किया। ये संविधान क्या होता है? संविधान कानूनों का संग्रह होता है जिसके अनुसार किसी भी देश की शासन व्यवस्था जो है वो चलाई जाती है। आपके देश का भी संविधान है और आपके देश के संविधान के बारे में आप अगले पाठ में अध्ययन भी करेंगे। तो उन्होंने पाकिस्तान के संविधान में बदलाव किया। उन्होंने क्या बदलाव किया? उन्होंने ये बदलाव किया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय और प्रांतीय असेंबली जो है वो भंग कर सकता है, यानी जो राष्ट्रीय स्तर पे चुने गए प्रतिनिधियों की सभा है या अलग-अलग प्रांतों में जो पाकिस्तान में चुने गए प्रतिनिधियों की सभा है, उसको जो राष्ट्रपति है वो भंग कर सकता है, हटा सकता है। देश में जो मंत्रिपरिषद होगी उस पर राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की निगरानी रहेगी, यानी जो चुने गए प्रतिनिधियों में से जो लोग मंत्री बने हैं, जो देश का मंत्रियों का समूह होगा, वो अपने हिसाब से फैसले नहीं ले सकेगा, उसको राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के निगरानी में काम करना पड़ेगा। यानी अंतिम फैसले जो हैं वो कौन लेंगे? राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, जिसमें ज़्यादातर सदस्य जो होते थे वो सेना के अधिकारी होते थे। यानी यहाँ पर क्या था, सर्वोच्च सत्ता जो थी वो सेना के अधिकारियों और जनरल मुशर्रफ के पास आ गई। अब देश में चुनाव तो हुए, लेकिन अंतिम फैसला कौन लेता था? परवेज मुशर्रफ लेते थे या सेना के अधिकारी लेते थे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लोगों ने अपने प्रतिनिधियों को तो चुना, पर उन प्रतिनिधियों के पास ये अधिकार ही नहीं थे कि वो देश से संबंधित फैसले ले सके। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो लोकता लोकतंत्र यहाँ पे जिस प्रकार का लोकतंत्र हमें देखने को मिलता है वो असली लोकतंत्र नहीं है, दिखावटी लोकतंत्र है। राजशाही और तानाशाही में भी ऐसी ही व्यवस्था देखने को मिलती है। अब हम लोकतंत्र की दूसरी विशेषता के बारे में जान लेते हैं। लोकतंत्र की दूसरी विशेषता ये है कि लोकतंत्र में जो प्रतिनिधियों को चुनने के लिए चुनाव कराए जाते हैं वो स्वतंत्र होने चाहिए और निष्पक्ष होने चाहिए। स्वतंत्र से हमारा मतलब ये है कि इतने विकल्प जनता के सामने प्रस्तुत किए जाने चाहिए, इतने राजनीतिक दल जनता के सामने प्रस्तुत किए जाने चाहिए कि जनता चाहे तो शासकों का बदलाव कर सके। और निष्पक्ष चुनाव यानी किसी भी एक पार्टी को बहुत ज़्यादा तवज्जो चुनाव में नहीं मिलनी चाहिए और ताकि जनता आराम से फैसला सही ढंग से ले सके। इसको हम दो उदाहरण से समझेंगे। पहला उदाहरण हम चीन का लेते हैं। चीन की जो संसद होती है यानी चुने गए प्रतिनिधियों की जो सभा होती है उसको कहते हैं राष्ट्रीय जन संसद। इसके सदस्यों का चुनाव हर पाँच वर्ष पर होता है। इसी संसद को राष्ट्रपति को नियुक्त करने का अधिकार होता है। इसमें कितने सदस्य होते हैं? तीन हजार सदस्य होते हैं। कुछ सदस्यों का चुनाव जो है वो सेना के अधिकारियों द्वारा किया जाता है और जो बाकी सदस्य होते हैं उनकी सीटों का जो चुनाव होता है उसके लिए जो उम्मीदवार खड़े किए जाते हैं वो वही उम्मीदवार होते हैं जो चीन की चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को पसंद होते हैं। अब आप सोच सकते हैं कि अगर किसी एक राजनीतिक दल को ये पावर दे दिया जाता है कि वो चुनाव में अपने मनपसंद के उम्मीदवार खड़ा खड़ी करे, तो ऐसे में क्या होगा? वो राजनीतिक दल क्या करेगी? वो राजनीतिक दल ये करेगा कि वो अपने ही पसंद के यानी अपनी ही पार्टी के लोगों को टिकट देगा। सारे उम्मीदवार ज़्यादातर क्या होते थे? चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के होते थे या कुछ चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से जो कमज़ोर पार्टियां होती थी उसके उम्मीदवारों को खड़ा किया जाता था। ऐसे में क्या होता था, लोगों के पास विकल्प ही नहीं होता था। लोगों के सामने उम्मीदवार तो कई होते थे, पर ज़्यादातर सारे उम्मीदवार किस पार्टी के होते थे? चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के। और ऐसे में क्या होता था कि अक्सर ही चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को ही जीत हासिल होती थी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ लोगों के पास विकल्प ही नहीं है, यानी यहाँ पर स्वतंत्र चुनाव की कमी देखने को दिखाई मतलब देखने को मिलती है।
दूसरा उदाहरण हम लेते हैं मैक्सिको का। मैक्सिको जो देश है ये 1930 में आज़ाद हुआ। यहाँ पर हर छः वर्ष बाद राष्ट्रपति का चुनाव होता है। यहाँ पर कभी भी फौजी शासन नहीं रहा, यानी यहाँ पर शासकों का हमेशा चुनाव होता रहा है। यहाँ पे फौजी शासन यानी सेना के हाथ में कभी भी शासन की बागडोर नहीं गई। लेकिन 2000 तक सिर्फ पीआरआई नामक पार्टी जो है उसी को जीत हासिल होती रही। सरकारी अधिकारी, कर्मचारी, अध्यापकों, मीडिया सभी के ऊपर इस पार्टी का नियंत्रण रहता था। यानी ये पार्टी जब जीत कर आ जाती थी तो ये क्या करती थी, सभी को अपने कंट्रोल में कर लेती थी। जितने भी सरकारी कर्मचारी होते थे, सरकारी अधिकारी होते थे, उनको ये कहा जाता था कि वो इस पार्टी की जितनी भी बैठकें होती हैं उसको अटेंड करें। सरकारी शिक्षक जो होते थे, सरकारी अध्यापक जो होते थे, उनसे ये कहा जाता था कि वो अपने बच्चों के माध्यम से, अपने स्टूडेंट्स के माध्यम से उनके माँ बाप तक ये बात पहुंचाएँ कि जब चुनाव होगा तो उनको पीआरआई पार्टी को ही वोट देना है। मीडिया को भी कहा जाता था कि विपक्षी दलों की सिर्फ आलोचना करें, उनकी जो अच्छी गतिविधियां हैं, जो वो अच्छा काम कर रहे हैं, उसको जनता जनता तक नहीं पहुंचाया जाए और सत्ता पक्ष यानी पीआरआई पार्टी की कभी भी बुराई ना की जाए मीडिया में। तो मीडिया पूरी इनके कंट्रोल में थी, लोगों तक सही बात पहुंच ही नहीं पाती थी विपक्षी दल के बारे में। कभी-कभी तो ऐसा भी होता था कि अंतिम समय में मतदान केंद्र को बदल दिया जाता था, जिससे कई लोग जो है वो वोट देने से पीछे रह जाते थे, वोट नहीं दे पाते थे। तो इस प्रकार के हथकंडे अपनाकर क्या करती थी ये पार्टी, हर बार जीत जाती थी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि विपक्षी दल तो हैं, पर लोगों को उनके बारे में ज़्यादा पता ही नहीं चल पाता था। यानी विकल्प तो प्रस्तुत किए गए हैं जनता के सामने, पर ये जो विकल्प है <clears throat> विकल्प होकर भी विकल्प नहीं है। यहाँ पर निष्पक्ष चुनाव की कमी है, यानी जनता के सामने सिर्फ एक ही पार्टी को जो है हाईलाइट किया जाता था, यानी पीआरआई पार्टी के बारे में ज़्यादा जनता को बताया जाता था। तो इन दोनों देश को भी हम लोकतांत्रिक देश नहीं कह सकते। यहाँ की भी जो सरकारें हैं उनको हम लोकतांत्रिक सरकार, असली लोकतांत्रिक सरकार नहीं मान सकते। लोकतंत्र की अगली विशेषता होती है कि लोकतांत्रिक देश में एक व्यक्ति एक वोट और एक मोल की व्यवस्था होती है, यानी लोकतंत्र में सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार की व्यवस्था होती है। लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश में हर व्यक्ति को, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो पुरुष हो, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, सबको वोट देने का अधिकार दिया जाता है एक निश्चित आयु को पार कर लेने के बाद। इसीलिए कहते हैं वयस्क मत अधिकार। जैसे हमारे देश में 18 वर्ष के ऊपर का हर व्यक्ति जो है वो वोट डालने का अधिकार रखता है, मत देने का अधिकार रखता है, इसीलिए इसको कहते हैं सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार। तो जिस देश में इस चीज़ को फॉलो किया जाता है उस देश की सरकार को हम लोकतांत्रिक सरकार कह सकते हैं, और बाकी देश जहाँ पे इन सब में से किसी भी चीज़ की कमी होती है उसको हम लोकतांत्रिक सरकार नहीं कह सकते। उदाहरण के लिए 2015 तक सऊदी अरब में औरतों को मत देने का अधिकार ही नहीं था, यानी सिर्फ पुरुष ही थे जो मत दे सकते थे।
एस्टोनिया के नागरिकता नियम के कारण अल्पसंख्यक रूसी समाज को मत अधिकार हासिल करने में मुश्किल होती थी। यानी एस्टोनिया ने इस प्रकार के अपने नागरिकता नियम बनाए हुए थे कि उनके देश में जो अल्पसंख्यक लोग थे, यानी जो संख्या में कम होते हैं उनको अल्पसंख्यक कहा जाता है, तो जो रूसी समाज के लोग थे वो गिनती में कम थे। तो ऐसे नागरिकता नियम बनाए हुए थे कि ये जो रूसी समाज के लोग हैं इनको अपने वोट डालने के अधिकार में बहुत प्रॉब्लम होती थी। फिजी के मूल निवासियों का मत का मूल जो है वो भारतीय मूल के फिजी नागरिकों से ज़्यादा है, यानी एक समुदाय के लोगों का जो वोट है उसका मूल ज़्यादा, उसकी वैल्यू ज़्यादा है और दूसरे समुदाय के लोगों के वोट का मूल जो है वो कम है। फिजी के मूल निवासियों से मतलब है जो फिजी ऐसे लोग जिनके दादा परदादा शुरू से ही फिजी देश में ही रहते आए हों, और भारतीय मूल के फिजी से हमारा मतलब है उन लोगों से जो उन लोगों की संतानें होते हैं जिनको औपनिवेशिक शासनकाल में या अंग्रेज़ों के शासनकाल में भारत से फिजी फिजी में आ, आ, ये बागानों में काम कराने के लिए लाया गया था। तो इनका जो वोट का मूल्य होता है वो फिजी के मूल निवासियों के वोट के मूल्य से कम होता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इन सब देशों में राजनीतिक समानता दिखाई नहीं देती है, जो कि बहुत ही आवश्यक है किसी भी देश को लोकतांत्रिक कहलाने के लिए। लोकतंत्र की अगली विशेषता ये होती है कि लोकतंत्र में क्या होता है कि कानून का राज होता है और अधिकारों का आदर होता है। यानी जिन लोगों को जनता ने अपने प्रतिनिधि के रूप में चुना होता है वो जब सरकार बना लेते हैं तो ऐसा नहीं होता है कि वो जीत चुके हैं तो अब वो मनमाने ढंग से काम करेंगे, नहीं, उनको संविधान के दायरे में रहकर ही काम करना होता है और उनको नागरिकों को जो बुनियादी अधिकार दिए गए हैं उनको छीनने का कोई अधिकार नहीं होता है। उदाहरण के लिए जिम्बाब्वे में क्या हुआ कि जिम्बाब्वे जो देश है वो 1980 में आज़ाद हुआ था। उसके बाद यहाँ पर जानू पीएफ दल का ही राज रहा था। नेता रॉबर्ट मुगाबे जो इस दल के नेता थे वो ही हमेशा राष्ट्रपति बनते थे। लोग इस दल को इसलिए पसंद करते थे क्योंकि इस दल ने आज़ादी की लड़ाई में काफ़ी संघर्ष किया था, तो लोग इस पार्टी को जिताते भी थे। लेकिन रॉबर्ट मुगाबे जब राष्ट्रपति बने तो उनको क्या हो गया, उनको कुर्सी से प्यार हो गया। वो नहीं चाहते थे कि सत्ता उनके हाथ से जाए, तो उन्होंने उसके बाद जीतने के बाद क्या किया, अलोकतांत्रिक तरीके से शासन करना शुरू कर दिया। उन्होंने क्या किया, चुनाव में उन्होंने गलत तरीके अपनाना शुरू कर दिया, संविधान में उन्होंने बदलाव करके अपने अधिकारों को बढ़ा लिया और अपनी जवाबदेही जनता के प्रति कम कर दी। विपक्षी दलों को भी परेशान किया गया। अब विपक्षी दल कभी भी कोई सभा करते थे तो उसमें गड़बड़ियां करा दी जाती थी। लोग अभी कभी आवाज़ उठाते थे, आंदोलन करते थे, कोई विद्रोह करते थे तो उसको रोक दिया जाता था। लोगों को आ, मतलब अपनी प्रॉब्लम्स को व्यक्त करने का मौका ही नहीं दिया जाता था। मीडिया से भी उसकी स्वतंत्रता जो थी वो छीन ली गई छीन ली गई थी। मीडिया जो थी वो सरकार के विरुद्ध कुछ भी ना छाप सकती थी ना दिखा सकती थी। मीडिया के ऊपर बहुत प्रेशर डाल दिया गया था।
2017 में मुगाबे को राष्ट्रपति के पद से हटा दिया गया। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लोकप्रिय नेता जो कि जनता की पसंद का नेता है, वो भी जब शासक बन जाता है तो अलोकतांत्रिक हो सकता है। सरकार जो चुन के आती है जनता द्वारा, उसको नागरिकों के कुछ बुनियादी अधिकारों का आदर करना चाहिए। यानी नागरिकों को जो संविधान द्वारा कुछ अधिकार दिए गए हैं, मौलिक अधिकार जो दिए गए हैं, उसको सरकार को छीनने का हक नहीं होना चाहिए। और अगर सरकार उन अधिकारों को जनता से छीनती है तो ऐसी एक स्वतंत्र न्यायालय की व्यवस्था देश में होनी चाहिए जो नागरिकों को उनके मौलिक अधिकारों को संरक्षक संरक्षण प्रोवाइड करा सके। जैसे इस न्यायालय को हम स्वतंत्र इसलिए कह रहे हैं कि ऐसे न्यायालय की व्यवस्था देश में होनी चाहिए जो स्वतंत्र होकर फैसला ले सके, जो सरकार के अधीन होकर काम ना करे, ऐसे न्यायालय की व्यवस्था देश में होनी चाहिए। अगला हम ये देखते हैं कि चुनी गई सरकार पर संविधान का अंकुश होना चाहिए, यानी जिस सरकार को जनता ने चुना है, पसंद करके चुना है, वो सरकार ऐसा ना हो कि जब वो जीत जाए उसके बाद वो निरंकुश तरीके से काम करना शुरू कर दे, अपने मनमाने ढंग से काम करना शुरू कर दे। ऐसा नहीं होना चाहिए। देश में एक संविधान होना चाहिए जिसके दायरे में रहकर वो सरकार काम करे, तभी तो कोई सरकार जो है वो लोकतांत्रिक सरकार कहलाएगी, अन्यथा नहीं। अब हमने लोकतंत्र की सारी विशेषताओं के बारे में पढ़ लिया। अब आइए अब हम इन सारी विशेषताओं को समेटकर लोकतंत्र की एक परिभाषा देते हैं। लोकतंत्र में शासकों का चुनाव लोग करते हैं। लोगों द्वारा चुने गए शासक ही सारे प्रमुख फैसले लेते हैं। चुनाव लोगों के लिए निष्पक्ष अवसर और इतने विकल्प उपलब्ध कराता है कि वे चाहे तो मौजूदा शासक को बदल सकें। यानी लोगों के पास इतने राजनीतिक दल सामने होने चाहिए कि अगर लोगों को लगे कि उन्होंने गलत राजनीतिक दल को चुन लिया है तो अगली बार उनको ये मौका मिले कि वो उस राजनीतिक दल को हरा दें और दूसरे राजनीतिक दल को जिता सकें। यह विकल्प और अवसर सभी लोगों को समान रूप से उपलब्ध हो, यानी देश में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था होनी चाहिए। चुनी गई सरकार नागरिकों के अधिकार का सम्मान करे और संविधान के दायरे में रहकर काम करे। तो आपने लोकतंत्र के बारे में समझ लिया कि ये शासन प्रणाली कैसी होती है। अब आइए हम ये जान लेते हैं कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को लोग ज़्यादा पसंद क्यों करते हैं, ये लोकप्रिय शासन प्रणाली क्यों है। तो अब हम जान लेते हैं कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को लोग क्यों पसंद करते हैं, अन्य शासन प्रणाली से इसको क्यों बेहतर मानते हैं। इसको समझने के लिए पहले हम लोकतंत्र के खिलाफ जो तर्क दिए जाते हैं उसके बारे में जान लेते हैं।
इसके लिए कहा जाता है कि लोकतंत्र में अस्थिर शासन होता है, यानी लोकतंत्र में हर निश्चित अवधि के बाद चुनाव होता है, निश्चित समय के बाद चुनाव होता है। जैसे हमारे देश में हर पाँच वर्ष पे चुनाव होता है। तो ऐसे में क्या होता है कि कभी किसी राजनीतिक दल के पास सरकार, किसी राजनीतिक दल की सरकार बनती है, कभी किसी राजनीतिक दल की सरकार बनती है, तो शासक जो है वो बदलते रहते हैं लोकतंत्र में। तो लोग पहले एक शासक के हिसाब से सेट होते हैं, फिर उनको दूसरे शासक के हिसाब से रहना पड़ता है। तो कहा जाता है कि लोकतंत्र में अस्थिर शासन व्यवस्था देखने को मिलती है। दूसरा ये कहा जाता है कि लोकतंत्र में जब चुनाव होते हैं तो जितने भी राजनीतिक दल हैं वो कुर्सी को लेकर, सत्ता को लेकर आपस में लड़ते हैं और अपनी नैतिकता के स्तर को गिरा देते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि लोकतंत्र कुछ नहीं, सिर्फ राजनीतिक लड़ाई होती है, इसमें सत्ता का खेल माना जाता है इसको, और इसमें कहा जाता है कि नैतिकता की कमी देखने को मिलती है। लोकतंत्र में कई लोगों का ये कहना है कि इसमें फैसले में देरी होती है, जैसे कि राजतंत्र और तानाशाह में किसी एक व्यक्ति को फैसला लेना होता है तो वहाँ पे जल्दी से फैसला ले लिया जाता है, लेकिन लोकतंत्र में क्या होता है, कई लोगों को मिलकर फैसला लेना होता है, जिसके कारण लोकतंत्र में फैसला लेने में देरी होती है। प्रतिनिधि जनता के वास्तविक हितों से अनजान होते हैं। जनता जिन प्रतिनिधियों को चुनती है, कई बार इन प्रतिनिधियों को जनता की असली दिक्कतों के बारे में पता ही नहीं होता, तो वो फिर कैसे सही फैसला ले सकते हैं जनता की तरफ से। खर्चीले चुनाव, लोकतंत्र के खिलाफ ये भी तर्क दिया जाता है कि यहाँ पे हर पाँच वर्ष में क्या होता है, लोकतांत्रिक देश में चुनाव होता है जिसमें बहुत सारा पैसा खर्च होता है, जो कि देश के विकास के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता था। तो खर्चीले चुनाव होते हैं, ये इसके खिलाफ एक तर्क दिया जाता है। फिर ये भी तर्क दिया जाता है कि लोकतंत्र में सभी को फैसला लेने का अधिकार होता है, सभी को शासक चुनने का अधिकार दिया जाता है, जबकि जो आम लोग होते हैं वो जागरूक ही नहीं होते हैं, उनको कई बार पता ही नहीं होता कि उनके लिए क्या सही है क्या गलत है, ऐसे में वो गलत फैसला भी ले सकते हैं। तो ये सारे तर्क जो है वो लोकतंत्र के खिलाफ दिए जाते हैं। लेकिन फिर भी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को बहुत लोकप्रिय माना जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये अन्य शासन प्रणालियों से फिर भी फार बेटर है, बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। कैसे बेहतर है, अब हम इसके पक्ष में तर्क देंगे। लोकतंत्र के पक्ष में पहला तर्क यह है कि लोकतंत्र में शासन का अधिक जवाबदेही वाला स्वरूप होता है, यानी लोकतांत्रिक सरकार जो होती है वो जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। उसको पता होता है कि अगर उसने जनता के हित के लिए काम नहीं किया तो अगले इलेक्शन में उसको हार का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए वो जन कल्याण का ही काम ज़्यादा करती है। इसको इस उदाहरण से समझ सकते हैं कि उन्नीस सौ अट्ठावन से 1961 के बीच चीन में भीषण अकाल पड़ा था जिसमें तीन करोड़ लोग मारे गए थे। भारत की आर्थिक स्थिति चीन से बेहतर नहीं थी, लेकिन फिर भी भारत में इतनी ज़्यादा भयावह स्थिति देखने को नहीं मिली। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भारत में लोकतांत्रिक सरकार है और भारत की सरकार को ये पता था कि मुसीबत में अगर हमने जनता का साथ नहीं दिया तो हमें हार का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए भारत की सरकार ने स्थिति को संभालने की कोशिश की। लेकिन चाइना में जैसा कि अभी आपने देखा कि दिखावटी लोकतंत्र है, तो वहाँ की सरकार ने ऐसी कोई कोशिश नहीं की जिसकी वजह से वहाँ पे इतने लोग मारे गए। दूसरा, लोकतंत्र में बेहतर निर्णय की संभावना होती है। हालाँकि ये कहा जाता है कि लोकतंत्र में फैसला लेने में देरी होती है, लेकिन फिर भी क्या होता है, जब बहुत सारे लोग फैसला लेते हैं तो ज़्यादा चर्चाएँ होती हैं, ज़्यादा बैठकें होती हैं, तो ऐसे में क्या होता है, गलतियों की गुंजाइश जो होती है वो बहुत कम होती है। तो लोकतंत्र में जो फैसला लोग लेते हैं, प्रतिनिधि जो फैसला लेते हैं वो सही होता है ज़्यादातर। लोकतंत्र मतभेदों और टकरावों को संभालने का तरीका उपलब्ध कराता है। किसी भी समाज में कई समूह के लोग रहते हैं, कई धार्मिक समूह, कई जातीय समूह, कई भाषाई समूह के लोग रहते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर लोकतांत्रिक शासन प्रणाली नहीं होगी तो जो जो समूह ताकतवर है उसका दबदबा समाज में रहेगा और दूसरा समूह जो है वो उससे दब जाएगा। ये दब तो जाएगा लेकिन ये समय समय पर क्या करेगा, अपना विद्रोह दर्शाता रहेगा और देश में अशांतिपूर्ण माहौल रहेगा। लेकिन लोकतांत्रिक शासन प्रणाली में क्या होता है कि सत्ता कभी भी एक समूह के पास नहीं रहती है। सत्ता का जो विजेता होता है वो बदलता रहता है, कभी किसी समूह के हाथ में सत्ता चली जाती है, कभी किसी समूह के हाथ में सत्ता चली जाती है। तो लोकतंत्र में क्या होता है कि कई सारे समूह जो है वो मिलजुल कर रह पाते हैं। लोकतंत्र में नागरिकों को सम्मान मिलता है, ये सबसे मजबूत तर्क है लोकतंत्र के फेवर में। ऐसा होता है कि जैसे अगर हम राजतंत्र में देखें और तानाशाह में देखें तो वहाँ पे क्या होता है, जनता की राय को अहमियत नहीं दी जाती, जबकि लोकतंत्र में जनता की राय को बहुत अहमियत दी जाती है। हर जनता को बरा, हर आदमी को बराबर समझा जाता है, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो पुरुष हो, सबको बराबर का अधिकार मिलता है। लोकतंत्र में हमें अपनी गलती ठीक करने का अवसर मिलता है। लोकतंत्र में जो सरकार होती है उसकी गतिविधियाँ चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो, वो जनता से छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि मीडिया जो होती है वो स्वतंत्र होती है। मीडिया जो है वो सरकार के सारे कर्मों को जनता के सामने प्रस्तुत करती है, अच्छे और बुरे भी। फिर लोगों की प्रतिक्रिया भी मीडिया के थ्रू सरकार को पता चलती है। अगर सरकार को ऐसा लगता है कि हमारे किसी फैसले से जो जनता है वो नाराज़ हो रही है, तो सरकार अपना अपना फैसला बदल सकती है। और अगर लोगों को लगता है कि सरकार उनके मनमाने, उनके ढंग से, उनके हित के लिए काम नहीं कर रही है, तो वो अगले चुनाव में अपने शासक को बदल भी सकते हैं। यानी लोकतंत्र में दोनों लोग अपनी गलती सुधार सकते हैं, चाहे तो शासक अपना फैसला बदले, चाहे तो जनता शासक को ही बदल दे। अब आइए, हमने लोकतंत्र के बारे में समझ लिया और हमने ये जान लिया कि ये शासन प्रणाली और शासन प्रणाली से किस प्रकार बेहतर है। अब हम लोकतंत्र के बृहत्तर अर्थ के बारे में जानते हैं। लोकतंत्र शासन के स्वरूप के तौर पर हमने अभी इसके बारे में पढ़ा। लोकतंत्र में क्या होता है, जनता का शासन होता है। लेकिन आज ऐसा नहीं है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसी भी देश में दिखाई देता है। सिर्फ स्विट्जरलैंड को छोड़ के कहीं भी प्रत्यक्ष लोकतंत्र की व्यवस्था नहीं है।
आधुनिक लोकतंत्र जो है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है। ऐसा इसलिए होता है कि किसी भी देश में कई लाखों लोग रहते हैं, करोड़ों लोग रहते हैं। अब हर फैसला सब मिलकर तो ले नहीं सकते, ये पॉसिबल नहीं है। और अगर इस इस तरीके की व्यवस्था को कर भी दिया जाए, पॉसिबल कर भी दिया जाए, तो भी हर नागरिक को हर चीज़ का ज्ञान नहीं होता और नागरिकों के पास इतना समय भी नहीं होता, ना ही वो इतना इंटरेस्टेड होते हैं। तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र हर जगह दिखाई देता है। ऐसे में जनता क्या करती है, अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करती है और यही प्रतिनिधि जो है जनता की तरफ से देश के सारे फैसले लेते हैं। इसको हम कहते हैं अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। दूसरा, अगर हम लोकतंत्र का प्रयोग सरकार से अलग संगठनों में भी कई बार देखते हैं, जैसे कि हम किसी परिवार को लोकतांत्रिक परिवार तभी कहते हैं जब परिवार के छोटे बड़े फैसलों में सारे परिवार के मेंबर्स की राय ली जाती है। अगर परिवार का सिर्फ एक सदस्य ही सारा फैसला लेता है, जैसे कि कोई पिता फैसला लेता हो या दादाजी फैसला लेते हो, तो ऐसे परिवार को हम लोकतांत्रिक परिवार नहीं कह सकते। लोकतांत्रिक परिवार में सभी लोगों की राय जो है वो अहमियत रखती है, परिवार के सभी सदस्यों की राय अहमियत रखती है। किसी क्लास को हम लोकतांत्रिक तभी कह सकते हैं जब टीचर बच्चों को भी बोलने का मौका दे, प्रश्न पूछने का मौका दे। अगर कोई टीचर क्लास में आकर ये कहे कि सिर्फ मैं बोलूँगी और कोई कुछ नहीं बोलेगा, मैं पढ़ा के चली जाऊँगी, तो ऐसी कक्षा को हम लोकतांत्रिक कक्षा नहीं कह सकते। जब टू वे इंटरैक्शन होता है तभी लोकतांत्रिक कक्षा कहलाती है। राजनीतिक दल भी कभी लोकतांत्रिक मतलब लोकतांत्रिक राजनीतिक दल वही होता है जो सारे सदस्यों को, दल के सारे सदस्यों की राय को अहमियत देता हो। अगर किसी राजनीतिक दल में सिर्फ एक परिवार की चलती है या ऊंचे पद के नेताओं की चलती है, खाली उन्हीं के फैसले लिए जाते हैं, उन्हीं के अनुसार फैसले लिए जाते हैं, तो ऐसे राजनीतिक दल को भी लोकतांत्रिक राजनीतिक दल नहीं कह सकते। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि लोकतांत्रिक फैसले का मतलब उस फैसले से प्रभावित होने वाले सभी लोगों की स्वीकृति से जो फैसला लिया जाता है उसी को लोकतांत्रिक फैसला कहा जाता है। कई बार हम लोकतंत्र का प्रयोग जो है कुछ आदर्शों के रूप में भी करते हैं, जैसे कि हम कहते हैं कि वास्तविक लोकतंत्र तभी आएगा जब कोई भी देश में भूखा ना सोए। कई बार हम ये कहते हैं कि प्रत्येक नागरिक को फैसले लेने में समान भूमिका निभानी चाहिए, इसके लिए उसको प्रॉपर सूचना उपलब्ध होनी चाहिए, उसके पास बुनियादी शिक्षा होनी चाहिए, बेसिक एजुकेशन होनी चाहिए, ताकि वो सही और गलत में निर्णय ले सके। बुनियादी संसाधन भी उसके पास उपलब्ध होने चाहिए, रोटी, कपड़ा और मकान होना चाहिए और उसके अंदर पक्की निष्ठा भी होनी चाहिए। इस प्रकार से अगर हम लोकतंत्र को देखें तो आज हमें किसी भी देश में इस प्रकार का लोकतंत्र देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि ये एक तरीके से आइडियल लोकतंत्र है। और लेकिन इससे ये हमें ज़रूर पता चल जाता है कि जो लोकतंत्र, जिस लोकतंत्र की हम बात कर रहे हैं, जिस देश की हम बात कर रहे हैं, वहाँ पे काम चलाऊ लोकतंत्र है या अच्छा लोकतंत्र है। यानी काम चलाओ और अच्छे लोकतंत्र में अंतर समझने में मदद मिलती है और मौजूदा लोकतांत्रिक सरकार को और बेहतर बनाने में भी मदद मिलती है। तो बच्चों, आई होप कि जो आज मैंने आपको पाठ पढ़ाया है वो आपको समझ में आया होगा। इस पाठ में आज हमने क्या-क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने जाना कि लोकतंत्र शासन प्रणाली क्या होती है, फिर हमने इसके विशेषताओं के बारे में जाना, फिर हमने ये जाना कि अन्य शासन प्रणालियों से कैसे बेहतर है, लोग इसको क्यों ज़्यादा पसंद करते हैं, और फिर हमने लोकतंत्र के बृहत्तर अर्थ के बारे में जाना। तो आइए अब मैं आपको गृह कार्य दे देती हूँ, जो मैं आशा करती हूँ कि आप अपने नोटबुक में करेंगे। आपको इन प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में देने हैं। पहला प्रश्न है, लोकतंत्र की विशेषताएँ बताएँ। दूसरा, लोकतांत्रिक और गैर लोकतांत्रिक सरकार में क्या अंतर होता है, उदाहरण देकर समझाएँ। लोकतंत्र के पक्ष में और विपक्ष में तीन-तीन तर्क दें। आज मैंने आपको जो पाठ पढ़ाया है उससे संबंधित आपको कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप दीक्षा ऐप को डाउनलोड करके वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस ऐप को आप डाउनलोड करके इस अध्याय से संबंधित प्रश्नों, अन्य गतिविधियों के द्वारा का अभ्यास भी कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी पॉइंट पे कोई डाउट होता है तो आप अपने सब्जेक्ट टीचर से ऑनलाइन ई लर्निंग द्वारा या व्हाट्सएप वर्चुअल क्लासेस द्वारा भी डिस्कस करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आज का वीडियो अगर आप दोबारा देखना चाहते हैं तो आप उत्तर प्रदेश Madhyamik Shiksha Vibhag के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके वो भी देख सकते हैं। धन्यवाद।